Welcome back to the channel Srishti Study Point. आज हम साइंस के अंतर्गत पढ़ेंगे Physics के कुछ क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये हर एग्जाम में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं, सीधे सीधे आ जाते हैं। भौतिक राशि ये है, इसका एसआई का मात्रक और प्रतीक बताइए, तो इस तरह से आ जाते हैं बिल्कुल सीधे। तो इसीलिए मैं यहाँ पर आज आपको बता रही हूँ, अगर आप ये वीडियो एक देख लेंगे तो आपको जो एग्ज़ाम में साइंस से रिलेटेड यानी कि science_gk से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो सॉल्व होते चलेंगे। तो यहाँ देखिए, पहला है लंबाई का जो मात्रक है वो मीटर होता है और इसका जो प्रतीक है वो एम से हम इसे डिनोट करते हैं। द्रव्यमान किलोग्राम है और केजी से डिनोट करते हैं। समय सेकंड है और एस से डिनोट करते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। विद्युत धारा का जो मात्रक है वो एम्पियर होता है और इसको ए से डिनोट करते हैं। तापमान का केल्विन होता है मात्रक और के से डिनोट किया जाता है। ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है और इसे सी डी से डिनोट करते हैं। पदार्थ का जो मात्रक है, पदार्थ की मात्रा का मात्रक याद रखिएगा, पदार्थ की मात्रा का मात्रक मोल है और एम ओ एल बोलते हैं इसे। समतल कोण का जो हम जिसका माप करते हैं रेडियन में माप करते हैं और ठोस कोण को स्टेरेडियन में माप करते हैं। और इसको देखो आर ए डी लिखा है और इसको स्टेरेडियन में एस आर लिखा है, ठीक है, इसका जो प्रतीक है। क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का जो मात्रक है वो मीटर स्क्वायर होता है। आयतन का होता है मीटर क्यूब और घनत्व का होता है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ये क्यूब ऊपर की तरफ है, ठीक है, इसको याद यहाँ दिमाग ध्यान रखिएगा। चाल का मात्रक है मीटर पर सेकंड। अब, अब ये जो मात्रक होते हैं मैं आपको बता दूं, ये जो फॉर्मूले होते हैं इनके, इसके इससे निकाल लेते हैं बच्चे बहुत से, ठीक है, और निकलते भी उसी से हैं। जिन बहुत से बच्चों को मात्रक नहीं पता होंगे, फॉर्मूला पता होगा तो निकालेंगे। जैसे चाल है, चाल का क्या होता है फार्मूला, दूरी बटे समय, ठीक है। दूरी को हम मीटर में नापते हैं तो मीटर लिख दिया, समय को सेकंड में नापते हैं सेकंड, और ये जो बटे का साइन है यहाँ भी लगेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, मीटर पर सेकंड हो गया। ये देखिए आ गया, तो ऐसे ही निकल आता है। वेग का मीटर पर सेकंड, त्वरण का मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बल का मात्रक है kilogram metre per second square, या इसे न्यूटन भी कहते हैं, न्यूटन, ठीक है, न्यूटन आता है बल का मात्रक, तो इसलिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा। संवेग को किलोग्राम पर सेकंड, आवेग का न्यूटन सेकंड, न्यूटन सेकंड है, ये एन फॉर न्यूटन है यहाँ पर। दाब का है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, कार्य है ऊर्जा का है न्यूटन मीटर, और ये ऐसे जूल भी कहते हैं, कार्य का मात्रक जूल आता है, ठीक है। और अगर जूल ना आए, इस तरह से आए न्यूटन मीटर तो भी ठीक है। शक्ति का मात्रक क्या है, जूल पर सेकंड, जूल पर सेकंड। ये जो जूल है ना, ये जो चीज़ है ये यहाँ पर है, अपॉन सेकंड है, यानी कि ऐसे करके भी आ सकता है, ये भी ठीक है इसका। और इसे वॉट कहते हैं, वॉट भी कहते हैं शक्ति का मात्रक, ठीक है। तो यहाँ पर ये जूल और वॉट याद कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर अत्यधिक जो लंबाई होती है, लंबी दूरी को मापने के लिए जो मात्रक होते हैं यहाँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा पेपर अगर टफ आएगा तो इस तरह का आ जाता है। जैसे खगोलीय इकाई जो होती है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ए यू, सूर्य से पृथ्वी के बीच की जो दूरी है, माध्य दूरी से कहेंगे, उसे खगोलीय इकाई कहते हैं। और एक ए यू, ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट एक ए यू के बराबर होता है one point four nine five into वन थाउजेंड इलेवन मीटर, ठीक है, ये इसका पूरा ये वो होती है जो इसकी वैल्यू है। तो ऐसे आ जाता है कि पृथ्वी से सूर्य के बीच में जो माध्य दूरी है उसे खगोलीय इकाई कहते हैं और इसमें एक ए यू बराबर कितना होता है। प्रकाश वर्ष सबको पता है, लाइट ईयर कहते हैं। एक प्रकाश वर्ष निर्वात में प्रकाश के द्वारा, निर्वात में निर्वात में प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में जो चली जाती है दूरी उसे लाइट ईयर कहते हैं। एक प्रकाश वर्ष और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into one thousand fifteen metre, ठीक है। इसको, इस वैल्यू को याद करिएगा। पारसेक जो होती है वो दूरी को मापने की सबसे बड़ी इकाई होती है पारसेक, यहाँ पर याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन अक्सर आता है कि पारसेक किसकी जो है यूनिट है, तो दूरी को मापने की यूनिट है और सबसे बड़ी इकाई है और इसका वैल्यू यहाँ पर ये दे रखी है कितने मीटर के यहाँ पर बराबर रहती है। लंबाई और दूरी के मात्रक देखिए, एक किलोमीटर बराबर जो है एक हज़ार मीटर होता है, एक मील बराबर one point six zero nine three four kilometre होता है, याद कर लीजिएगा। एक नाविक मील भी आता है, एक नाविक मील बराबर one point eight five two kilometre होता है। एक खगोलीय इकाई बराबर one point four nine five into one thousand eleven metre होता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर अभी बताया था और ए यू में भी, ठीक है, ये वैल्यू दे रखी है। इसके बाद एक पारसेक बराबर ये अभी बताया था और इसमें लाइट ईयर में प्रकाश वर्ष में भी इसकी दूरी इसके बराबर होती है, ये यहाँ पर बता दिया है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, एक पार के पारसेक बराबर कितने प्रकाश वर्ष होता है, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है। थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष होता है एक पारसेक बराबर। और एक प्रकाश वर्ष, ये देखिए इतने प्रकाश वर्ष बराबर एक पार पारसेक होता है, ठीक है। और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है four forty eight thousand six hundred twelve astrono astrono astronomical unit जो ऊपर बताया था, ठीक है, खगोलीय दूरी जो थी उसके अकॉर्डिंग। अब द्रव्यमान में क्या है, एक औस बराबर अट्ठाईस दशमलव तीन पाँच ग्राम होता है, ये क्वेश्चन आता है। एक पाउंड बराबर सोलह औस होता है, ये देखिए सोलह औस हो गया, ठीक है। एक पाउंड में ये जो औस हैं वो सोलह औंस होते हैं और एक, एक पाउंड में इतने ग्राम होता है, ठीक है, है ना। सोलह औंस इसीलिए तो होंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा औंस की ज़रूरत है, पाउंड छोटा है औंस से। तो यहाँ पर फोर चार सौ तिरपन दशमलव पाँच दो ग्राम जो है वो एक पाउंड के बराबर होता है। और वैसे भी आपने देखा जब ऊन वगैरह लेते हैं ना तो एक पाउंड कहते हैं, एक पाउंड ऊन दे दीजिए तो कहते हैं नहीं चार सौ ग्राम के लगभग ऊन मिलेगी, तो वही है यहाँ पर, ठीक है। एक किलोग्राम बराबर होता है दो दशमलव दो जीरो पाँच पाउंड, ये है, यानी कि एक हज़ार ग्राम। ये इस तरह की याद कर लीजिए, थोड़ा कठिन अगर पेपर कोई बनाएगा तो इस तरह क्वेश्चन दे देता है। एक क्विंटल बराबर एक सौ किलोग्राम होता है, एक मीट्रिक टन बराबर एक हज़ार किलोग्राम होता है। इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। समय में सबको ज़्यादातर पता है, डेली देखते हैं, एक मिनट बराबर साठ सेकंड, एक घंटा बराबर साठ मिनट यानी कि छत्तीस सौ सेकंड, एक दिन बराबर चौबीस घंटे और एक सप्ताह बराबर सात दिन, एक चंद्रमास बराबर चार सप्ताह और अट्ठाईस दिन, अट्ठाईस दिन याद करना, तीस दिन मत करके आइएगा। एक सौर मास बराबर तीस या इकतीस दिन होता है, एक चंद्रमास बराबर अट्ठाईस दिन होता है, ठीक है।
जबकि एक सौर मास सूर्य का मास गिना जाए तो तीस से इकतीस दिन है, फरवरी में अट्ठाईस से उनतीस दिन है। उनतीस दिन कम होंगे जब लीप ईयर होता है। एक वर्ष बराबर तेरह चंद्रमास और एक दिन, तेरह चंद्रमास और एक दिन होता है, या बारह सौर मास होते हैं एक वर्ष में, तेरह चंद्रमास और एक दिन और बारह या बारह सौर मास, कोई भी ऑप्शन आ सकता है, या तीन सौ पैंसठ दिन, तीनों हो सकते हैं। एक वर्ष बराबर ये भी है, एक वर्ष बराबर ये भी है और ये भी है। एक लीप वर्ष बराबर तीन सौ छियासठ दिन, क्यों? क्योंकि फरवरी में उनतीस दिन होते हैं तो एक दिन बढ़ जाता है, हर चार वर्ष में ये आता है लीप वर्ष। क्षेत्रफल का मात्रक देखिए, एक एकड़ बराबर चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज, ठीक है। एक एकड़ बराबर तैंतालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फुट, एक एकड़ बराबर चार हज़ार छियालीस दशमलव नौ चार वर्ग मीटर। तो एक एकड़ बराबर कितना वर्ग फुट, वर्ग गज, वर्ग मीटर होता है, ये यहाँ पर है। इसका बाद एक हेक्टेयर बराबर दो दशमलव पाँच एकड़ होता है और एक वर्ग किलोमीटर बराबर सौ हेक्टेयर होता है, ठीक है, सौ हेक्टेयर होता है। एक वर्ग मील बराबर दो दशमलव छः वर्ग किलोमीटर होता है और हेक्टेयर में नापा जाएगा तो एक वर्ग मीटर बराबर वर्ग मील बराबर दो सौ छप्पन हेक्टेयर है और एक वर्ग मील मील बराबर छः सौ चालीस एकड़ है, ठीक है। ये इसलिए क्योंकि लेखपाल वगैरह की वैकेंसी आती है तो उसमें ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आयतन का मात्रक एक हज़ार घन सेंटीमीटर, एक लीटर में, एक लीटर में point two six four two gallon ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। एक गैलन बराबर three point seven eight five litre ये होता है, ठीक है। तो ये देख लीजिए, इतने एक लीटर में इतना पॉइंट में गैलन होता है और एक गैलन में इतने लीटर होगा, ज़्यादा ही होगा ना क्योंकि पॉइंट में गैलन में पॉइंट में है, तो ये है। तो ये यहाँ पर मैंने आपको सारे बता दिए। इसको थोड़ा सा मैं आपको छोटा करके अगर दिखाऊंगी तो काफ़ी कुछ आपको यहाँ पर क्लियर होता चलेगा। देखिए ये है ना, आप ये यहाँ पर अगर इसको शॉर्ट में देखते चलेंगे तो आपको समझ में आता चलेगा। ये देखिए यहाँ पर है एक एकड़ बराबर कितना, जिससे कि आप कंपैरिजन कर सकें कौन किसकी तुलना में कहाँ पर क्या है। तो अगर एक बार आपकी निगाह से घूम जाएंगे तो अगर कहीं पर ये संख्या आती है तो आप इसे अच्छे से कर पाएंगे। ये है, ये आपको प्रॉब्लम नहीं होगी कि आपको ये आपके पड़े हुए नहीं हैं। तो फ़िलहाल अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, नॉलेजेबल लगी है तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो चैनल पर अपलोड करती रहूँगी और कोशिश करूँगी कि मॉर्निंग टाइम में ही इसको अपलोड करूँगी। मिलूँगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।